गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज मैं आपको क्लास टू में हिंदी पढ़ाने जा रही हूँ। बच्चों, आपको आठ तारीख से हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम होगा। इसकी तैयारी भी आपको करना है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको किस टाइप्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो मैं आपको पढ़ के बताऊँगी क्वेश्चन बोर्ड पे लिख कर कि किस टाइप्स का क्वेश्चन आएगा। आप उसी से अच्छे से तैयारी करेंगे। लेकिन बच्चों, इसमें से कुछ चैप्टर मेरा रिमेनिंग है, जिसको मैं आज कंप्लीट कर रही हूँ। तो आप आज क्लास टू में चैप्टर ट्वेल्व शेर और चूहा की स्टोरी जो है, उसको आप पढ़ेंगे। ओके बच्चों तो पहले हम इस स्टोरी को पढ़ते हैं, उसके बाद मैं आपको इसका जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन आंसर है फिल इन the blanks है, वो मैं आपको करवाऊँगी। ओके बच्चों तो आप इसको ध्यान देंगे कि इस स्टोरी में क्या है शेर और चूहा। ओके बच्चों तो देखते हैं कि इस कविता में के माध्यम से शेर और चूहा की स्टोरी को हम पढ़ेंगे और फिर समझेंगे। ओके बच्चों तो देखिए, एक जंगल में शेर रहता था, वह बहुत शक्तिशाली था। सब उससे डरते थे। एक दिन वह सो रहा था, तभी वहाँ एक चूहा आया। हाँ और आज इस शेर के ऊपर खेलूं। हाँ चूहे ने दिमाग में एक शरारत सूझी, मैं इसके ऊपर उछल कूद करता हूँ, बड़ा मज़ा आएगा। और चूहे को जो है, वह शरारत सूझी कि यह शेर जो है, वह सो रहा है और मैं आज इसके ऊपर चढ़ के खेलूँगा। और उसके दिमाग में यह शरारत सूझी और वह क्या किया, उस चूहे शेर के ऊपर चढ़ के उछल कूद कर रहा था। हाँ और इसी की वजह से क्या हुआ कि शेर को ऊपर जब उछल कूद कर रहा था, इससे उसको खुजली होने लगी और उसका नींद खुल गया। नींद खुल गया, फिर वह जाग गया और गुड़ाया, अरे बाप रे, यह तो जाग गया। हाँ तब वो जाग गया तो चूहा देखा कि वह शिकार शेर जो है जाग गया है। उसको देखे वो कहता अरे बाप रे बाप, ये तो जाग गया है है ना। तो फिर उसने क्या किया, इसने चूहे को एक तेज झटका लगा और वह गिरते गिरते बचा। हाँ और इससे क्या हुआ कि चूहा जो है वह तेज भागने के चक्कर में क्या क्या वह गिरते गिरते बच गया ना। शेर ने झटपट उसे पकड़ लिया। तुम्हारी यह हिम्मत, तुम मेरे ऊपर नाच रहे हो, मुझसे डरते नहीं, अब तो तुम्हें मारकर खा जाऊँगा। और वह गिरा गुर्रा गुर्रा के बोलता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत हो गई कि तुम मुझे मेरे ऊपर चढ़ के नाच रहे हो, आज मैं तुमको पकड़ के मार ही खाऊं, मार ही जाऊँगा। तो ऐसा क्या होता है कि चूहा जो है उसको रोने चिल्लाने लगता है कि मुझे छोड़ दो, मुझसे गलती हो गई है ना। तो शेर बोला कि तुम मेरे लिए क्या करोगे? हाँ वो चूहा बोला कि मैं किसी दिन तुम्हारे काम आऊँगा, तुम मुझे छोड़ दो। तो शेर भी सोचा कि चलो इतना छोटा जानवर से मेरा क्या हो सकता है, मैं इसे छोड़ देता हूँ। ओके, छोड़ देता हूँ। तो छोड़ दे, छोड़ दिया और वह चूहा भाग गया। हाँ एक एक समय बाद एक सर्कस के शिकारी ने एक शेर को पकड़ने के लिए जाल बिछाया तो शेर उसमें फंस गया। और यह कहानी जो वहाँ चूहा चला गया और शेर अपने जगह रह गया, लेकिन एक दिन सर्कस के एक शिकारी जो है शेर को पकड़ने के लिए जाल बिछाया और शेर क्या हुआ, उसमें फंस गया। वह बहुत चिल्लाया, बहुत रोया, लेकिन कोई जानवर जो है उसको बचाने के लिए नहीं आया, क्योंकि शेर से सब जानवर डरता था। चूहे को उसकी आवाज़ सुनाई दी, वह भागा आया, उसने देखा कि शेर जाल में फंस, फंसा तड़प रहा है और जब कोई जानवर नहीं आया तो शेर को, चूहा को भी उसकी आवाज़ सुनाई दी और वह दौड़ के उसके पास आया तो देखा कि चूहा शेर जो है जाल में फंसा हुआ है और तड़प रहा है। तो चूहा बोलता है, महाराज मैं वही चूहा हूँ जिसे आपके मारते मारने छोड़ दिया था। मैं आपको याद हो नहीं, मुझे यह याद है कि आपने मुझे छोड़ दी थी। मित्र चूहे जल्दी कुछ करो, आज मैं बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ। तो शेर कहता है कि चूहा प्लीज जल्दी कुछ करो, मैं जो हूँ मुसीबत में फंस गया हूँ। तो चूहा कहता है क्यों नहीं, हम तो मित्र हैं, मित्र ही मुसीबत के समय काम आते हैं। वह जाल काटना मेरे लिए तो बहुत आसान है। और चूहा बोलता है कि यह कोई बड़ी बात नहीं है, जाल काटने के लिए मेरे लिए बहुत ही आसान तरीका है। चूहे ने जाल काट दिया और शेर को आज़ाद कर दिया। धन्यवाद मित्र, उस तरह से शेर ने उसको धन्यवाद दिया। तो बच्चों सच ही कहा गया है, किसी को भी छोटा नहीं समझना चाहिए। मुसीबत में छोटे से छोटे व्यक्ति अथवा प्राणी काम आ सकते हैं। जो मुसीबत में काम आए वही सच्चा मित्र होता है। ओके बच्चों, तो आपने इस स्टोरी को पढ़ा और समझा। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका जो भी वर्क है उसको मैं करवाऊंगी। ओके बच्चों, बाय।